नमस्कार आप देख रहे हैं नया भारत दर्पन समाचार और मैं हूँ आपके साथ जोती कर नौजिया आई रूख करते हैं खबर कियो मध्य प्रदेश शासन के निर्देशा अनुसार शहडोल जिलों के छेतरू में भी धान खरीदी केंद्र सुनिश्चित किया गया जहां पर किसानों द्वारा अपना धान लाकर खरीदी केंद्र में तौल करवाया जारा जिसमें जैसिंग नगर के छेतरों में देखा गया कि बसोहरा अमजोर जैसिंग नगर जरुखरा खरीदी केंद्रों में धान खरीदी मनमाने तरीके से किया जाता है जहां पर किसानों द्वारा लाए गए धान को मनमाले तरीके से तॉल करवाया जाता है शासन द्वारा जहां 40 किलो पर बोरी का टैग बनवाया गया है वही पर धान खरीदी केंडर में खरीदारों द्वारा कहीं पर 40 किलो 800 ग्राम तो कहीं पर 41 किलो धान बोरी में भरवाई जा रही है अगर बोरी का वजन माने तो 500 ग्राम होती है फिर भी इनके द्वारा इससे बढ़ा कर ही धान बोरी में भरवाई जाते हैं जी हाँ जैसिंगनगर से लगा हुआ जरू खरा में देखा गया कि वहाँ पर अवस्थी द्वारा प्रतिबोरी 41 किलो धान की कॉल आई करवाई जा रही थी जब उनसे इस विशय पर पूछा गया तो उनके द्वारा यह कहकर की दिखाई नहीं दिया दे रहा और मौन धारड कर लिया जब शासन द्वारा प्रतिबोरी की हिसाब से 40 किलो निर्धारित किया गया है तो बोरी भराई का या कैसा जोल अगर बात करें मजदूरों की तो कई जगों पर किसान द्वारा स्वयम अपना धान तौलवा कर बोरी में भरवाया जाता है जबकि या जिम्मेदारी खरीदारों की होनी चाहिए इस खबर में बस इतना ही बने रहें नया भारत दरपन समाचार के साथ